आज के वीडियो में मैं longifene a syrup के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं। मैं विस्तार से चर्चा करूंगा कि इस सिरप का उपयोग किस लिए किया जाता है, उपयुक्त संरचना, खुराक, दुष्प्रभाव आदि। आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। ये सिर्फ प्राइम मैनकाइंड कंपनी द्वारा निर्मित है। यह 200 मिलीलीटर का पैक है। इसकी कीमत रू। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। सबसे पहले हम इस सिरप के फायदों के बारे में चर्चा करेंगे। longifene syrup के फायदे। एलर्जी की स्थिति का उपचार। longifene syrup का उपयोग कई अलग अलग सूजन और एलर्जी स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है, जिसमें नेत्रश्लेष्मलाशोथ और त्वचा को प्रभावित करने वाली स्थितियां जैसे पित्ती शामिल हैं। यह इन स्थितियों के प्रति आपकी प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को कम करके और शरीर को सूजन पैदा करने वाले पदार्थों को छोड़ने से रोककर काम करता है। ये सूजन, दर्द, खुजली और अन्य एलर्जी प्रकार की प्रतिक्रियाओं जैसे लक्षणों से राहत देता है। यदि आप अनिश्चित हैं कि आपको ये दवा क्यों दी जा रही है, तो अपने डॉक्टर से पूछें। ये दवा मौखिक रूप से मुंह से दी जाती है। आपको इसे हमेशा आपके लिए निर्धारित अनुसार ही लेना चाहिए। अपने चिकित्सक से परामर्श किए बिना इसे लेना बंद न करें। इससे अप्रिय प्रत्याहार लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं। चूंकि ये दवा आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को कमजोर करती है, इसलिए आपको ऐसे लोगों के आसपास रहने से बचना चाहिए जो बीमार हैं या जिन्हें कोई संक्रमण है। मोशन सिकनेस का इलाज। मोशन सिकनेस यात्रा के दौरान गति के कारण होने वाली एक स्थिति है। इस स्थिति के कारण आपको चक्कर आना, वर्टिगो, मतली या उल्टी की अनुभूति हो सकती है। longifene syrup इन लक्षणों को प्रभावी ढंग से इलाज करने में मदद करता है। अधिकतम लाभ के लिए अपने चिकित्सक द्वारा निर्देशित अनुसार लें। longifene syrup को भोजन के साथ या यात्रा से एक घंटे पहले लेना सबसे अच्छा है। इसे डॉक्टर की सलाह के तौर पर लेना चाहिए। खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपके लक्षणों में कितना सुधार करने की आवश्यकता है। यदि आप एक खुराक लेना भूल गए हैं तो याद आते ही अगली खुराक लेना सबसे अच्छा है। हालांकि आपको कभी भी दोगुनी खुराक नहीं लेनी चाहिए। उनींदापन इस दवा का सबसे आम दुष्प्रभाव है। गाड़ी चलाने या ध्यान आकर्षित करने से बचें। यदि ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर लगते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। कुछ मामलों में इससे मुंह सूख सकता है, इसलिए अधिक पानी पीने, हमेशा मिश्री साथ रखने या अच्छी मौखिक स्वच्छता बनाए रखने की सलाह दी जाती है।
यदि आपको ग्लूकोमा या गैस्ट्रो संबंधी कोई समस्या है तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि उनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती है या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। आमतौर पर उपचार के दौरान शराब से परहेज करने की सलाह दी जाती है। longifene syrup का उपयोग, एलर्जी की स्थिति का उपचार, मोशन सिकनेस उपचार। longifene syrup के दुष्प्रभाव। अधिकांश दुष्प्रभावों के लिए किसी उपचार की आवश्यकता नहीं होती है और जैसे ही आपका शरीर दवा के साथ तालमेल बिठाता है, वे गायब हो जाते हैं। यदि वे बने रहते हैं या आप उनके बारे में चिंतित हैं तो चिकित्सीय सलाह लें। longifene एक आम दुष्प्रभाव है। तंद्रा। longifene syrup का उपयोग कैसे करें? इस दवा की खुराक और अवधि अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें। उपयोग से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। मापने वाले कप से मापें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। भोजन के साथ longifene syrup लें। longifene syrup कैसे काम करता है? longifene syrup एक एंटीहिस्टामाइन है। ये रासायनिक दूतों हिस्टामाइन की क्रिया को अवरुद्ध करके काम करता है। यह विभिन्न एलर्जी स्थितियों जैसे नेत्रश्लेष्मलाशोथ और पित्ती के उपचार में मदद करता है। यह मस्तिष्क में मतली केंद्र को तंत्रिका संदेश प्राप्त करने से भी रोकता है, जो अन्यथा मोशन सिकनेस, मतली और चक्कर आना का कारण बन सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर और कोई कमेंट करें।